दोस्तों, थोड़ी देर पहले हमने ट्वीट कर एक जानकारी दी थी कि आज उस बैठक में क्या हुआ, जिस बैठक पर बाड़मेर ही नहीं, मारवाड़ ही नहीं, बल्कि पूरे राजस्थान की नजर थी। बैठक वो थी भाजपा की, क्योंकि भाजपा की उस बैठक पर पूरे प्रदेश की नजर इसलिए बनी हुई है क्योंकि बाड़मेर की सीट अभी भी भाजपा ने घोषित नहीं की है। अब बाड़मेर की सीट को लेकर कई प्रकार की बातें राजनीतिक गलियारों में होने लगी कि आखिर बाड़मेर की भाजपा की सीट क्यों अटकी हुई है। यही बात हमने ट्वीट के माध्यम से आपको बताई थी कि आज उस बैठक में क्या हुआ। क्या प्रियंका चौधरी को भाजपा टिकट देने जा रही है या फिर प्रियंका चौधरी के लिए टिकट में कौन रोड़ा बन रहा है? क्या बाड़मेर से कैलाश चौधरी चुनाव नहीं लड़ रहे हैं? अगर नहीं तो कौन होगा बाड़मेर का प्रत्याशी? तमाम बातें हम इस वीडियो में बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप लोगों ने हमारे ट्विटर अकाउंट पर हमें फॉलो नहीं किया है, इस प्रकार की तमाम जानकारियां जाननी है तो हमें तुरंत प्रभाव से ट्विटर पर फॉलो कर दीजिए। अब हम उस बैठक की आज की बात की शुरुआत करते हैं। दरअसल वर्ष 2013 में बाड़मेर विधानसभा में भाजपा ने डॉक्टर प्रियंका चौधरी को अपना प्रत्याशी बनाया था और उसके बाद 2018 में प्रियंका चौधरी की टिकट काटी गई और वहां पर टिकट बाड़मेर विधानसभा से कर्नल सोनाराम चौधरी को दी गई। अब 2023 के दावेदारों की बात करें तो बाड़मेर विधानसभा से इस बार कई दावेदार चुनावी मैदान में थे, लेकिन सबसे टॉप पर नाम डॉक्टर प्रियंका चौधरी का था, जो भाजपा ने जिनको 2013 में अपना प्रत्याशी बनाया था। अब जैसे ही सर्वे हुए, तमाम बातें हुई, तो प्रियंका चौधरी का नाम सबसे टॉप पर था और प्रियंका चौधरी को लेकर जनमानस में भी ये भावनाएं थी कि इस बार प्रियंका चौधरी को हम लोग वोट देंगे और भाजपा उनको टिकट देगी। लेकिन पिछले कुछ दिनों से ये नाम अचानक से परिवर्तन हो गया और प्रियंका चौधरी के नाम को लेकर भाजपा के अंदर असहमति सी बनने लगी। फिर दो तीन दिन पहले की बात करें तो यहां से नाम कैलाश चौधरी का नाम निकलकर सामने आया कि यहां से कैलाश चौधरी चुनाव लड़ेंगे। फिर चर्चा ये आई कि कैलाश चौधरी नहीं, कोई और चेहरा हो सकता है। फिर महंत के नाम भी सामने आए बाड़मेर विधानसभा से, फिर कोई नए चेहरे भी आए, तमाम बातें हुई। लेकिन इंतजार यही था कि भाजपा की जो तीसरी सूची जारी होगी उस सूची में बाड़मेर विधानसभा का नाम होगा। जब नाम नहीं आया तब ये बातें थी कि कहीं ना कहीं अब भाजपा यहां पर कुछ अलग करने वाली है या कैलाश चौधरी या प्रियंका चौधरी का नाम जो है अगली सूची जो जारी होगी उसमें आ जाएगा। लेकिन आज एक भाजपा की दो नामों की सूची आई और उसमें भी बाड़मेर का नाम नहीं था। उसके कुछ घंटे बाद बाड़मेर के जसदेर धाम के सामने एक फार्म हाउस पर एक बैठक बुलाई जाती है उस बैठक में बाड़मेर में इस बार दावेदारी कर रहे तमाम भाजपा के नेता, भाजपा पार्टी के बाड़मेर जो जिला स्तरीय पदाधिकारी हैं वो भी मौजूद थे और उसके बाद वहाँ पर पहुँचे केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री और बाड़मेर जैसलमेर के सांसद कैलाश चौधरी। फिर वहाँ पर क्या हुआ बैठक में, क्या बातें हुई? कैलाश चौधरी के आने से पहले वहाँ पर तमाम जो लोग थे उसमें अधिकतर लोग प्रियंका चौधरी के समर्थक थे और लगातार प्रियंका चौधरी जिंदाबाद के नारे लग रहे थे और यही कहा जा रहा था कि बाड़मेर में तो हमें प्रियंका चौधरी के नाम की ही टिकट चाहिए। लेकिन जब जैसे ही कैलाश चौधरी उस सभा में आए तो वहाँ पर जोरदार प्रियंका चौधरी जिंदाबाद के नारे लगने लगे। काफ़ी देर तक कैलाश चौधरी को उन तमाम जो नारे लगाने वाले लोगों को हाथों से इशारा करना पड़ा कि दो मिनट रुक जाइए, बात करने दे, उसके बाद आप नारे लगाना। लेकिन उसके बाद वो जो समर्थक थे वो रुके नहीं, लगातार नारे लगाते रहे। फिर प्रियंका चौधरी स्वयं को उठना पड़ा और लोगों से हाथ जोड़कर कहना पड़ा कि दो मिनट कैलाश जी आए हैं, इनकी बात सुन लो, हमें क्या बात करनी है, इसको लेकर हम लगा लोगों बात करें। फिर वहाँ पर एक वरिष्ठ लोग वहाँ जो उपस्थित थे उस सभा में वो खड़े हुए, उन्होंने कहा कि बात क्या करनी है, जो बात करनी है वो यही है कि हम लोग, हम सब की भावना है कि इस बार भाजपा बाड़मेर से प्रियंका चौधरी को टिकट दें और हम सब लोग यही चाहते हैं। इस पूरे वीडियो में हम पूरी बैठक की डिटेल में आपको समझाएँगे, लेकिन आपको पूरा वीडियो सुनना पड़ेगा। फिर वहाँ पर कैलाश चौधरी ने कहा कि ऐसे तो आम लोगों के बीच में हम बातचीत नहीं कर सकते, इसलिए आप लोग आठ दस लोग जो प्रमुख प्रमुख लोग हैं, पंद्रह बीस लोग, वो एक सा, एक साइड चले, वहाँ जाकर के बैठ के हम लोग बात करेंगे। कैलाश चौधरी ने जैसे ये बात कही तो वहाँ पर विरोध शुरू हो गया कि नहीं, जो बात करनी है आपको यहीं पर लोगों के सामने करनी होगी, और इस बात से कैलाश चौधरी भी सहमत हो गए और वहीं पर बात करने को लेकर राजी हो गए। फिर कुछ लोगों ने अपनी अपनी बातें रखी, तमाम चीजें बातें हुई। इस दरमियान कैलाश चौधरी ने बोलने से पहले वहाँ पर लक्ष्मण बडेरा भाजपा के नेता वहाँ पर खड़े हुए और उन्होंने लोगों को कहा कि कैलाश चौधरी हम लोगों के बीच में बात करने आए हैं। 2008 का भी जिक्र किया, उसके बाद 2013 का जिक्र किया, तमाम बातों का जिक्र करने के बाद वो बैठ गए और उसके बाद कैलाश चौधरी ने उस पूरे की पूरी भीड़ को संबोधित करना शुरू किया। इस बैठक में इस बात से नहीं नकारा जा सकता कि वहाँ पर तमाम जो लोग थे उसमें अधिकतर लोग यही चाहते थे कि बाड़मेर से प्रियंका चौधरी को टिकट मिलनी चाहिए, प्रियंका चौधरी इस बार भाजपा की उम्मीदवार होनी चाहिए। कैलाश चौधरी ने बात में शुरुआत करते हुए कहा कि प्रियंका चौधरी मेरी धर्म की बहन भी है और पार्टी का जिम्मेदार व्यक्ति होने के नाते मैंने इनकी पैरवी इसलिए भी की क्योंकि इनका नाम सब सर्वे में सबसे टॉप पर था, इसलिए मैंने उनकी हर जगह पैरवी की। राजस्थान की दो दो सौ विधानसभा सीटें जो हैं उन किसका नाम तय करना है, किसमें सर्वे का नाम आगे चल रहा है, उस कमेटी में मैं भी था। हर जगह से मेरे मेरे से पूछा जाता, लेकिन मैंने किसी को ये नहीं कहा कि आपकी टिकट कट रही है या आपको मिल रही है। मैंने सिर्फ बाड़मेर के दावेदार जो थे उनको ये जरूर कहा था कि बाड़मेर से तो टिकट प्रियंका चौधरी को मिलेगी क्योंकि उनका नाम सर्वे में सबसे आगे चल रहा है। फिर कैलाश चौधरी ने यहां तक कह दिया था कि मैंने तो एक बार तमाम लोगों को यह भी कहा था कि मैं मेरी मां की कसम खाता हूं कि मुझे बाड़मेर से चुनाव नहीं लड़ना है। लेकिन जब प्रियंका चौधरी के नाम को लेकर आगे की बीजेपी आला कमान जो देश स्तरीय नेता हैं, केंद्रीय नेता हैं, उनके सामने जब प्रियंका चौधरी का नाम लाया गया तो वहां पर प्रियंका चौधरी के नाम को लेकर आपत्ति जताई गई एक बुरे मुद्दे को लेकर। हालांकि कैलाश चौधरी ने यह कहा कि वो मुद्दा क्या था इसको मैं सार्वजनिक नहीं करूंगा, लेकिन उसके बाद कैलाश चौधरी ने उसी मुद्दे को सार्वजनिक पूरी तरीके से कर दिया था। वो मुद्दा क्या था वो वीडियो में मैं आगे बताऊंगा। तमाम प्रकार की जो बातें हुई कैलाश चौधरी की बातें के बाद लोगों ने यही कहा कि भाई ठीक है, धन्यवाद, आपने अपनी बात रख दी, आपने प्रियंका चौधरी का सपोर्ट किया, इसलिए आपको धन्यवाद, हम आपको कोई शिकायत आपसे नहीं करते हैं, आपको कोई उलाना नहीं है, अब आगे जो हमारा कर्म होगा वो हम देखेंगे, लेकिन हमारी तो भावना प्रियंका चौधरी के साथ है। उसके बाद कैलाश चौधरी वहां पर नीचे बैठ गए। इस दरमियान बीच में प्रियंका चौधरी ने जितने वहां लोग थे उनको कहा था कि जब तक मैं नहीं बोलूं तब तक आप जाना मत। प्रियंका चौधरी वहां पर खड़े हुए और अपनी बात को लेकर उन्होंने जब बात शुरुआत की तो ये कहा कि मेरी टिकट को लेकर मैं मानती हूं कि मेरे बड़े भाई भाई साहब कैलाश चौधरी ने पूरी पूरी मेहनत की है और आगे भी उनकी हमारे ऊपर आशीर्वाद रहेगा, वो हमारा साथ देंगे। लेकिन जो यहाँ पर आज बातें हुई है उसमें अगर मैं लिप्त हूं तो मैं आपके सामने वोट तो क्या आपके सामने तक भी नहीं आएंगे, ये मेरे ऊपर बेबुनियाद आरोप लगाए जा रहे हैं। अब वो क्या बड़ा मुद्दा था जिसको लेकर कैलाश चौधरी ने कहा कि प्रियंका चौधरी को इसलिए टिकट नहीं मिल रही है। हालांकि कैलाश चौधरी ने यह नहीं कहा कि अब इनको टिकट नहीं मिलेगी, उन्होंने कहा अब तक तो नहीं मिल रही है, लेकिन मैं और कोशिश करूंगा कि कैसे भी करके आगे का मामला ठीक करवाया जाए। लेकिन कैलाश चौधरी ने इस दरमियान ये भी कहा था कि वर्ष 2008, 2013 और 18 तीन बार जब मेवाराम जैन जीते हैं उसका कारण हम भाजपा के लोग हैं, वहां मेवाराम जीते नहीं हैं, हम भाजपा के लोग एकजुट नहीं थे, इसलिए वहां पर मेवाराम जैन जीते हैं। अगर और अगर इस बार भी हम लोगों ने ये कर दिया तो चौथी बार मेवाराम जैन जीत जाएंगे, इसलिए हम सब लोगों को अब एक होना पड़ेगा और कैसे भी करके भारतीय जनता पार्टी को जिताना होगा। इस दरमियान दोनों की बातें हमने आपको सुनाई कि प्रियंका चौधरी ने पूरे भावुक होकर यह कहा कि मैं मेरे दादाजी और परदादाजी के नाम को लेकर यहाँ पर आई हूँ और मेरे साथ क्या क्या नहीं हुआ सब लोगों को पता है, मेरे साथ किस्मत ने भी साथ नहीं दिया, भगवान ने साथ नहीं दिया और अब इस तरीके से मेरे साथ ये किया जा रहा है। 2018 में मेरी टिकट कटी और अब भी मेरी टिकट नहीं आ रही है और वो उस दरमियान भावुक भी हो गई। वहां पर तमाम लोग थे, उन्होंने ये कहा कि आप भावुक मत होइए, हम लोग सब लोग आपके साथ हैं, आपके साथ धोखा नहीं होने देंगे।
अब ये बात जानना जरूरी हो गया है कि कैलाश चौधरी ने ऐसा क्या कहा जिससे प्रियंका चौधरी का टिकट में नाम जो है वो कट गया है। हालाँकि जैसा कि मैंने पहले बताया कि कैलाश चौधरी ने यह स्पष्ट नहीं किया है कि अब तक तो नाम नहीं है, लेकिन मैं कोशिश और करूँ। अब इसके मायने क्या है ये हम आपको बताएँगे, लेकिन वो मुद्दा जानना जरूरी है जिससे प्रियंका चौधरी के टिकट के नाम पर सहमति नहीं बनी। वो मुद्दा ये था, जिस तरीके से कैलाश चौधरी ने मीडिया के, हालाँकि कैमरे तो वहां पर बंद करवा दिए थे, लेकिन वहां पर मीडिया के तमाम लोग थे और वहां पर सभी लोग थे। उन्होंने कहा कि पूर्व गवर्नर सतपाल मलिक का जो एक बड़ा राशि का घोटाला है उसमें कहीं एक एंट्री प्रियंका चौधरी के नाम की है और उसके कारण ये नाम अटक रहा है। और कैलाश चौधरी ने यह भी कहा कि इस बात को लेकर जब हमने प्रियंका चौधरी से पूछा तो प्रियंका चौधरी ने यह कहा कि हाँ, मेरे नाम की एक एंट्री है। कैलाश चौधरी ने जब अपने संबोधन में ये बात कही तो उसके बाद प्रियंका चौधरी वहां पर खड़ी हुई और उन्होंने कैलाश चौधरी के सामने ही इस बात को लेकर अस्वीकार कर दिया कि अगर मेरा करप्शन में कहीं पर भी नाम है, संपर्क हर बड़े नेता से, बड़े अधिकारी से तमाम लोगों के होते हैं। उन्होंने यहां तक कह दिया कि मेरा सतपाल मलिक के साथ संपर्क होना, हमारे घरेलू संबंध थे मेरे दादाजी के साथ, इससे मेरी क्या गुनाह। आप और हम सब लोग बैठे हैं, इसमें कल कोई गुनाह कर दें, कोई इस प्रकार की घटना कर दें और उसमें उससे हमारा संपर्क है तो उसमें हमारी क्या गलती। सतपाल मलिक के साथ मेरा संपर्क होना, उसमें मेरी क्या गलती। जब से उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में अच्छे बयान नहीं दिए थे, उसके बाद से मेरा उनसे कोई संपर्क नहीं हुआ, न ही मैंने उनसे संपर्क साधने की कोशिश की। प्रियंका चौधरी ने इस पूरे मामले को ये लेकर यह कहा कि मेरा करप्शन में अगर कहीं पर भी नाम आ जाए, ये अगर बात साबित हो जाए तो मैं चुनाव तो क्या किसी के सामने नहीं जाऊंगी, वोट मांगने तक नहीं जाऊंगी। और उन्होंने आखिर में यह भी कहा कि अब इस करप्शन को लेकर मुझे ऐसे ही बदनाम किया जा रहा है। और उसके बाद वहां पर तमाम जो लोग हैं वो खड़े हो गए और इस पूरे के पूरे जो आज की सभा थी, बैठक थी, वहां पर जो पन्नानियों का तला मठ के मठाधीश जगरामपुरी जी है वो भी वहां पर थे। और उस दरमियान कैलाश चौधरी ने यह भी कहा कि जब प्रियंका चौधरी के नाम को लेकर कुछ असहमति बन रही थी तब हमने जगरामपुरी को भी बुलाया था और कहा था कि इस तरीके से चल रहा है और आपको चुनाव लड़ना है तो बताएं। और तमाम बातें जो अलग अलग प्रत्याशियों को लेकर, अलग दावेदारों को लेकर तमाम प्रकार की बातें हुई और आखिरकार इस बैठक का निर्णय ये निकला कि कैलाश चौधरी ने अभी तक बाड़मेर सीट को लेकर पत्ते नहीं खोले। हालांकि उन्होंने पहले जो अपना संबोधन दिया उससे साफ लग रहा था कि भाजपा बाड़मेर में प्रियंका चौधरी के नाम पर सीट नहीं देगी। हालांकि प्रियंका चौधरी ने यह भी कहा कि मैं स्पष्ट कर देना चाहती हूं कि कल बाड़मेर विधानसभा से मैं बीजेपी से नामांकन भरने जा रही हूं। अब तमाम बातें हैं राजनीतिक गलियारों में अलग अलग जो है कयास लगाए जा रहे हैं कि आखिर प्रियंका चौधरी क्या करने वाली है, क्या बाड़मेर से कैलाश चौधरी चुनाव लड़ेंगे या फिर कोई ऐसा चेहरा होगा जिसके लिए बीजेपी के तमाम लोग जो है वो एकजुट हो जाएंगे, बाकी दावेदार एक हो जाएंगे और उसके बाद कोशिश करेंगे, या फिर प्रियंका चौधरी को मनाया जाएगा, या फिर तमाम दावेदारों और तमाम बीजेपी नेताओं सहित कैलाश चौधरी के अगर अलग बात करने से प्रियंका चौधरी के नाम पर भाजपा एक बार और सोच सकती है। ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं, या तो आज देर रात या फिर कल सुबह बीजेपी जो अपनी सूची जारी करेगी उसमें बाड़मेर का नाम होगा। और इस प्रकार की तमाम छोटी-छोटी जानकारियां अगर आपको जाननी है तो आप तुरंत प्रभाव से हमारे ट्विटर अकाउंट पर जाकर के फॉलो कर दीजिए। शुक्रिया।